यार आजकल के समय में ना accessibility एक बहुत बड़ा सवाल बन गया है। चाहे वो accessibility फ़ोन्स में हो, स्क्रीन रीडर्स में हो, टीटीएस में हो, एप्लीकेशंस में हो, वेबसाइट्स में हो, किसी प्रोडक्ट में भी इवन हो, सड़क पर हो, मतलब हर जगह accessibility जो है ना वो आ चुकी है। लेकिन यहाँ पर हम लोग मेनली आज फोकस कर रहे हैं एंड्रॉयड की accessibility पर कि यार मेरे हिसाब से ना एंड्रॉयड की accessibility का इशू आना नहीं चाहिए, क्योंकि यार ये तो बहुत पहले से नहीं आना चाहिए था, क्योंकि यार आपको पता है एंड्रॉयड एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है और इसमें आप सब कुछ कर सकते हो। ओपन सोर्स का मतलब आप इसमें आपको पूरी फ्रीडम है, आप अपने अनुसार सब कर सकते हो। तो फिर ये accessibility का सवाल इसमें काहे? तो यहाँ पर आज हम लोग बात करने वाले हैं, किसी भी स्पेसिफिक फ़ोन के बारे में बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे कि आप कोई भी फ़ोन लेकर आए हो, सपोज कोई भी दोस्तों आईटेल से आईटेल, गंदा सा गंदा दोस्तों, अगर उसमें एंड्रॉयड चल रहा है ना, तो कैसे आप उसको एक्सेसिबल बना सकते हो? क्या ऐसी चीज़ें हैं जो एक फ़ोन को इनएक्सेसिबल बनाती हैं? ये accessibility से संबंधित बहुत सारी बातें आज आपको पता चलेंगी, तो वीडियो को आपको एंड तक देखना है। वीडियो में यार आज लाइक की कमी नहीं होनी चाहिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो ये है। और इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लो, ऐसी ही वीडियोस आपके लिए यहाँ पर आती रहेंगी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहले ना accessibility का मतलब समझो। एक्सेसिबल मतलब जिस चीज़ को हम एक्सेस कर सकें, और अगर वो हम उस चीज़ को यूज़ नहीं कर पा रहे, एक्सेस नहीं कर पा रहे, इस्तेमाल नहीं कर पा रहे, तो वो एक्सेसिबल नहीं है, सिंपल सा। अब यहाँ पर एक एंड्रॉयड फ़ोन आप लेकर आते हो सबसे पहले, तो उसमें क्या होता है बाय डिफ़ॉल्ट? सबसे पहले जब आप फ़ोन ऑन करते हो आपके सामने सेटअप स्क्रीन आती है, वो एक्सेसिबल होती है दोस्तों, उसमें कुछ नहीं होता, नेक्स्ट नेक्स्ट करना होता सब बड़ा दोस्तों, उसको बड़ी बेरहमी से दोस्तों कहते हैं कि कब ख़त्म हो बस वो नेक्स्ट, तो वो नेक्स्ट नेक्स्ट आप कर लेते हो। अब उसके बाद आपका फ़ोन खुलता है दोस्तों, जिसमें आता है आपका लॉन्चर। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपका लॉन्चर। आपके फ़ोन में आप एंड्रॉयड एक स्किन डली हुई है दोस्तों, और उसमें आप कुछ भी इंस्टॉल कर रहे हो, है ना, जो बाय डिफ़ॉल्ट आपको मिला है वो हो सकता है इनएक्सेसिबल हो। मान लो लावा, आईटेल, इन सब के एग्जाम्पल हम उठाते हैं, टेक्नो, पोहा दोस्तों, इन सब के एग्जाम्पल हम उठा लेते हैं कि यार ये इन सबने भी बस एंड्रॉयड का ही फ़ायदा उठाया, एंड्रॉयड जो ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है उसका ही फ़ायदा उठा के इन लोगों ने अपने लॉन्चर्स वगैरह इसमें डाल दिए हैं, जो कि हम लोग के लिए एक्सेसिबल नहीं है। बट अब हम इसको चेंज तो कर सकते हैं ना दोस्तों। प्ले स्टोर पर मतलब ढेरों लाखों जो है आपको लॉन्चर्स मिल जाते हैं, जिसमें से सबसे बढ़िया चलता है माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर। तो सबसे पहले accessibility को बढ़ाने के लिए, अगर आपके फ़ोन में accessibility नहीं है तो उसको इंक्रीज करने के लिए, इनएक्सेसिबल से एक्सेसिबल बनाने के लिए आप यूज़ करेंगे माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर का। यहाँ पर मैं एक एक चीज़ पर जाऊँगा धीरे धीरे, तो आपको वीडियो का एंड तक देखना है, जो जो चीज़ें यहाँ पर इनएक्सेसिबल हो सकती हैं। हमने बिल्कुल स्टार्ट से बात करी है, फ़ोन लेके आना, डब्बे से निकालने के बाद दोस्तों, है ना। अब यहाँ पर आप माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर जैसे ही इंस्टॉल कर लेते हो, अब आपकी एक बहुत बड़ी समस्या खत्म हो गई।
होम स्क्रीन आपकी एक्सेसिबल बन चुकी है। इन सब की वीडियोस, माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर वगैरह की वीडियोस सब बनाई हुई हमने, आप देख सकते हो। ऐप्स स्क्रीन आपकी एक्सेसिबल हो चुकी है। मतलब होम स्क्रीन के अब दोस्तों कोई टेंशन ही नहीं। अब पहले आपका आईटेल का टेक्नो पोहा, उसमें क्या भैया button button weather unlabel unlabel, भैया मूड ही खराब हो जाता है दोस्तों ऐसे चला के। अब माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर आपने डाल लिया ना, कुछ इनएक्सेसिबिलिटी नहीं। सेटिंग से जाके लॉन्चर बदल दो, जो सारे फोन आपको ऑप्शन देते हैं, और फिर आपका जो होम स्क्रीन है वो यहाँ पर अब एक्सेसिबल बन चुका है। बताओ आई कोई दिक्कत? ये काम आप दुनिया के किसी भी फोन में कर सकते हो, बस उसमें एंड्रॉइड होना चाहिए। सेकंड, यहाँ पर अब दूसरी चीज़ निकल कर आती है भैया आपका नोटिफिकेशन शेड। आप अब उसके लिए भी यहाँ पर काफ़ी सारी एप्लीकेशन ट्राई कर सकते हो। आपको पता है आप अपने नोटिफिकेशन शेड को पूरा चेंज कर सकते हो। काफ़ी सारे इसके लिए आपको अल्टरनेटिव मिलते हैं। स्पेशली नोटिफिकेशन शेड में नहीं, बहुत सारे लोगों को क्विक सेटिंग्स में इनएक्सेसिबिलिटी के इश्यूज आते हैं, वहाँ पर कुछ टॉगल्स बोलता नहीं है, कुछ नहीं करता। तो उसके लिए यहाँ पर सोल्यूशन ये है कि यहाँ पर बहुत सारे स्टेटस बार भी आपको मिलते हैं गूगल प्ले स्टोर पर, वो ट्राई कर सकते हो। या तो क्योंकि देखो अगर हमने कुछ ऐसा फ़ोन ले लिया है दोस्तों जो बहुत ही इनएक्सेसिबल है, तो आप उसमें एक परसेंट, मतलब मैं हंड्रेड परसेंट खत्म करने के बाद एक परसेंट तो आपको इशू झेलना ही पड़ेगा। कहाँ वो मैं आगे बताऊंगा। तो नोटिफिकेशंस को आप, वैसे नोटिफिकेशन शेड आज तक मैंने किसी का इतना इनएक्सेसिबल नहीं देखा, सब में बराबर से बोलते हैं मोबाइल डेटा ऑन ऑफ करने के लिए, वाईफाई ऑन ऑफ करने के लिए। मेन जो दिक्कत आती है ना वो टागल्स को ऐड करने के लिए आती है। तो उस समय के लिए आप किसी की हेल्प लेकर जो आपको जहां मूव करवाना है, टागल्स ऐड करवाना है, वो आप करवा सकते हो। फिर यहाँ पर आपका नोटिफिकेशन शेड भी एक्सेसिबल बन सकता है। अगर इशू आता है तो, वैसे तो अभी ऐड वगैरह करना भी काफ़ी हद तक अच्छा एक्सेसिबल ही हो गया, बट फिर भी अगर इशू आता है तो यहाँ पर आप किसी की हेल्प लेकर नोटिफिकेशन में टॉगल्स वगैरह को ऐड वगैरह करा सकते हो। बाकी तो नोटिफिकेशन शेड दोस्तों सबका ही बढ़िया होता है। मैंने आ, सच में आईटेल का फ़ोन भी यूज़ किया है, टेक्नो का भी किया है, हमारे स्कूल में किसी ने लिया था दोस्तों। बाकी तो सबके यूज़ किए ही हैं, बाकी रेडमी रूडमी के तो होते ही एक्सेसिबल। तो नोटिफिकेशन शेड की ज़्यादा प्रॉब्लम कभी नहीं आती। ठीक है जी। अब अब तीसरी दिक्कत आएगी दोस्तों किसी को रिसेंट ऐप्स में क्लोज ऑन नहीं मिलेगा। तो सब में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ यूनिवर्सल जेस्टर्स होते हैं। मैं एक एक चीज़ पकड़ रहा हूँ दोस्तों यहाँ पर, ये वीडियो बहुत ज़रूरी है। अब कोई रिसेंट ऐप्स में भैया आप टू फिंगर से स्वाइप राइट कर सकते हो, आपकी एप्लीकेशन क्लोज हो सकती है, स्वाइप अप करके क्लोज हो सकती है। क्लोज वाला बटन नहीं मिल रहा, रहन दो ना भैया, नहीं मिल रहा तो रहन दो, क्यों ढूंढना है। आपके पास swipe up swipe down two finger से आपको करके देखना है, लेफ्ट राइट अप डाउन, कुछ ना कुछ काम करेगा और आपके रिसेंट ऐप क्लोज, ये सोल्यूशन आपका दूर। फिर भी वैसे बताऊं आपको जनरली कहाँ होता है क्लियर ऑल का बटन, होम बटन के ऊपर होता है दोस्तों, सीक्रेट बात। अगर होम बटन के ऊपर वाला अनलेबल भी है ना, बस दबा दो दोस्तों, क्लियर ऑल ही होगा और कुछ नहीं होगा। बाकी सब जो होते हैं वो ऐप इन्फो इन्फो में जाने के होते हैं रिसेंट ऐप्स में, बाकी ज़्यादा कुछ नहीं होते। अब यहाँ पर नेक्स्ट चीज़ आती है, ऊपर जो आप बैटरी वैटरी देखते हो, टाइम वाइम देखते हो, वो तो किसी में एक्सेसिबल तो होता ही नहीं है। उसमें तो सिंपल सा बैटरी दिखती है आपकी, स्टेटस बार कहते हैं उसको, तो वो आपका एक्सेसिबल रहता ही है, इसकी भी कोई दिक्कत नहीं आती। अब मेन दिक्कत आने लगती है भैया फ़ोन की जो सिस्टम ऐप्स आए हैं उसके साथ। अब क्योंकि देखिए अब आई टेल आ गया, लावा आ गया, ये सब क्या करके दे रहे हैं आपको, अपनी स्किन जो है अपने फ़ोन के हिसाब से आपको लगा कर दे रहे हैं।
अब यहाँ पर हम लोग जो है एप्लीकेशंस पे वन बाय वन चले तो भैया सबसे पहली एप्लीकेशन यहाँ पर किसी फ़ोन का एक डायलर आता है, जो कि आजकल ऑलमोस्ट सब फ़ोनों में गूगल डायलर मिलने लगा है। अगर नहीं मिलता है तो डायलर कोई सा भी हो, अगर इनएक्सेसिबल लग रहा है गूगल फ़ोन इंस्टॉल करो, डायलर एक्सेसिबल हो गया। बिल्कुल छोटी छोटी बातें करेंगे दोस्तों। दूसरा, यहाँ पर किसी ऐप का वेदर एक्सेसिबल नहीं होता। स्पेशली वन प्लस की बात करें तो उसमें वेदर एप्लीकेशन बिल्कुल एक्सेसिबल नहीं अरे भैया, मिलता है ना माइक्रोसॉफ्ट का भी वेदर ऐप आता है शायद तो उसको आप ट्राई कर सकते हो। है ना, बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज़ के वेदर ऐप्स आते हैं, उनको इंस्टॉल करो प्ले स्टोर से, इसको उड़ाओ हटाओ दोस्तों, यूज़ ही मत करो, डिलीट कर दो। अब तीसरा क्या होता है, क्लॉक। क्लॉक एप्लीकेशन भी, मतलब ये सिस्टम ऐप्स अगर हमको लगता है ना भाई एक्सेसिबल नहीं अनलेबल, फिर हमारा मूड खराब है दोस्तों, ये तो फ़ोन ही अच्छा नहीं है। अरे तो भैया प्ले स्टोर पर है तो उनके ऐप्स तो अवेलेबल हैं। अब अगर हमने थोड़ा सा ज़्यादा काम नहीं करना है इसमें, बस आपको फर्स्ट टाइम एप्लीकेशन वगैरह इंस्टॉल करने पड़ेंगे, बाकी तो कोई ज़्यादा लंबे टाइम के लिए दिक्कत आनी नहीं वाली है ना। तो यहाँ पर क्लॉक के लिए आप ऐप्स यूज़ कर सकते हो, कॉन्टैक्ट डायलर अगर एक्सेसिबल नहीं है तो वो आप यूज़ कर सकते हो। मतलब फ़ोन का वो हर एक सिस्टम ऐप, चाहे फ़ोन के फाइल मैनेजर भी आते हैं सिस्टम वाले, गूगल फाइल्स यूज़ करो ना। इसीलिए वैसे अब आपने देखा होगा कि ऑलमोस्ट फ़ोनों में यहाँ पर गूगल फाइल्स आपको बाय डिफ़ॉल्ट फाइल मैनेजर मिलने लगा है और गूगल फ़ोन आपको बाय डिफ़ॉल्ट मिलने लगा है, है ना। तो यहाँ पर ये चीज़ें इसीलिए हो रही हैं ताकि accessibility को इंक्रीज़ किया जा सके। बट फिर भी अगर आपने कोई पुराना लिया दोस्तों, पुराने ज़माने का पोहा ले लिया तो एक तो बासी होगा दोस्तों वो, बट फिर भी आप उसमें गूगल फाइल डाल दो, है ना। माइक्रोसॉफ्ट का जो है यहाँ पर आप लॉन्चर डाल दो और यहाँ पर फाइल मैनेजर प्लस डाल दो अगर ज़्यादा अच्छा और फाइल मैनेजर चाहिए तो ऑप्शंस तो है ना भैया। और क्या होता है इनएक्सेसिबल। अब आती है मेन चीज़ भैया, सेटिंग्स। दोस्तों इसके लिए बस एक दुख कहूँगा कि दोस्तों इसका आप कुछ नहीं कर सकते। वैसे सेटिंग्स देखा जाए जनरली इनएक्सेसिबल होती नहीं है, मतलब सेटिंग्स में जो आपको चीज़ें मिलनी चाहिए मिल जाती हैं, बट फिर भी कुछ कुछ फ़ोन दोस्तों जो जिसके हमने कभी कंपनी के नाम ही नहीं सुने, ये सारी चीज़ तो मैंने वो बताई जो आपने कंपनीज के नाम सुने हैं उन सब में आपको काफ़ी हद तक अच्छी मिलती है और आप उनको तो एक्सेसिबल बना, ninety nine percent phone accessible बन जाता है, क्योंकि accessibility तो यही होती है फ़ोन की। बाकी टीटीएस नहीं चल रहे, वीटीएस नहीं चल रहे भैया, वो तो सारा परमिशन का खेल है, वो इनएक्सेसिबिलिटी ना है दोस्तों। अगर आपको लगता है कि टीटीएस नहीं चल रहा, मेरा फ़ोन अच्छा नहीं, परमिशन दो उसको, प्यार से दो परमिशन, प्यार से माँगता है वो, तो आपका ऐप पे चलने लगेगा। ऐप इन्फो में ढूंढो, हर एक ऐप में सारी परमिशन मिल जाएगी। तो accessibility का दोस्तों मैंने सारा इशू ही खत्म कर दिया आपका फ़ोन को लेकर। एप्लीकेशंस और वेबसाइट्स इन सब का तो स्टिल इशू रहेगा, ये तो तब तक रिजॉल्व नहीं होगा जब तक अपडेट्स नहीं आएंगे। बट ऑपरेटिंग सिस्टम, एक फ़ोन आप लेते हो उसका तो accessibility का इशू खत्म कर दिया। जहाँ तक सेटिंग की बात रही, सेटिंग तो इनएक्सेसिबल होती नहीं है, किसी किसी की थोड़ी बहुत है, थोड़ा बहुत यूज़ करने में आपको पता चल ही जाएगा। अब आपने फ़ोन ले ही लिया तो सेटिंग को तो झेलो भैया, इसको तो कुछ नहीं कर सकते। तो यहाँ पर हमने एक एक चीज़ को पकड़कर बात करी है और ये वीडियो सब तक पहुँचनी चाहिए क्योंकि लोगों को बहुत बड़ा मिथ हो गया यार कि फ़ोन एक्सेसिबल नहीं है, हल्की सी क्लॉक नहीं चली इनएक्सेसिबल भैया, वेदर नहीं चला इनएक्सेसिबल। आजकल के समय में इवन यार पहले भी एंड्रॉयड हमेशा से ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम रहा है, उसमें accessibility का इशू आया ही नहीं है। बस जो किया है कंपनीज ने किया है, अपना कस्टमाइजेशन दे दिया, बट आपके पास अभी भी ऑप्शंस तो अवेलेबल है, प्ले स्टोर है ना, आप इंस्टॉल करके अपने एप्लीकेशंस को एक्सेसिबल बना सकते हो।
तो यहाँ पर हमने कोशिश करी हर एक वो उस चीज़ पर बात करें जो accessibility में जो है इशू डालती है एक फ़ोन के लिए, फ़ोन को लेकर, not app और वेबसाइट। तो ये सारी चीज़ें आप ट्राई कर सकते हो और अपने दुनिया के किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन को एक्सेसिबल बना सकते हो। तो ये थी दोस्तों कुछ राज, कुछ सीक्रेट की बातें एंड्रॉयड के मामले में। तो कैसे लगी आपको वीडियो कमेंट करके बताना, अच्छी लगी तो लाइक कर देना, सभी के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लो, ऐसी ही वीडियोज़ आपके लिए आती रहेंगी। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग अबाउट पे से जुड़ सकते हो। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक सी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।